कल दोपहर तमिलनाडु के कन्नूर में हुए हेलीकॉप्टर हादसे में देश के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी कि सीडीएस जनरल बिपिन रावत और उनकी पत्नी मधुलिका रावत का निधन हो गया। आज बिपिन रावत और उनकी पत्नी के पार्थिव शरीर को मिलिट्री विमान से दिल्ली लाया जाएगा। मिली जानकारी के अनुसार कल यानी शुक्रवार को जनरल रावत के अंतिम दर्शन के लिए उनका शव उनके आवास पर रखा जाएगा। लोग सुबह 11 बजे से 2 बजे तक रावत को अंतिम सलामी दे पाएंगे। कल 2 बजे के बाद रावत के अंतिम संस्कार की प्रक्रिया शुरू होगी। उनके आखिरी सफर को कामराज मार्ग से शुरू कर दिल्ली कैंटोनमेंट के ब्रार स्क्वायर शमशान घाट तक ले जाया जाएगा। वहीं मिली जानकारी के अनुसार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी इस श्रद्धांजलि सभा में शामिल होंगे। बिपिन रावत के निधन के कारण उनके गृह राज्य Uttarakhand में 3 दिवसीय राजकीय शोक की घोषणा की गई है। वहीं राष्ट्रीय, वहीं अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं राष्ट्र की क्षति है, क्योंकि जिस तरह से ये भावना उनमें थी, उन्होंने हमेशा से ही इस पद की गरिमा को बनाए रखा। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी इस श्रद्धांजलि सभा में शामिल हो सकते हैं। वहीं राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद, गृह मंत्री अमित शाह समेत तमाम विपक्षी नेताओं ने भी जनरल बिपिन रावत और अन्य के निधन पर शोक व्यक्त किया है।